नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel first investment दोस्तों आज हम बात कने वाले हैं कि कल कौँछे stocks पर trade लेना है plus nifty bank nifty का scenario किया रहे सकता है and first of all आप लोगों को happy republic day guys so हम लोग start करते हैं में first stock की तरफ उससे पहले मैं आप लोगों को एक बात important बात बताने वाला हूँ guys देखेगा कि जो भी stocks में youtube पे आप लोगों 5 stocks बताता हूँ generally होता कि हम लोग देखते हैं कि जब कल market open होती है तो वो stock उपर open होता है या नीचे open होता है और आप लोग trade लेने में आप लोगों को problem create होती है तो उसके लिए हम लोगों नई series को start करा है that is stocks in advance stocks in advance पे क्या होगा मैं आप लोगों को in the market live market के अंदर around 2.30, 2.00 बजे या 3.00 o'clock मैं आप लोगों को stocks provide करा हूँगा list 5 stocks मैं आप लोगों को यहां बताता हूँ बट मैं आप लोगों को almost 7-8 stocks वहां पर provide करा हूँगा वहां पर मैं आप लोगों को लेवल्स प्रोवाइड नहीं करवाने वाला ना किस लेवल पर भाई करना है किया टार्गेट अ किया स्टॉप लोगों को नाम बताऊँगा अब आपको करना कि यह लर्निंग परस्पेक्टिव से तो आप प्लीस जो serious हो वही यह चीज को लेक करेंगे आप लोग send करेंगे मैं अपकी analysis को अप्रूफ करूँगा अप्रूफ करने के बाद मैं आपको बताऊँगा कि यह target है यह stop loss है और यह buy price है ठीक है अब जनली बहुत जादा तर लोग मिरसे बोलते हैं sir आप calls provide कराया कर यह intraday के लिए यह swing trading के लिए तो मैंने सोच कि क्यों यह पर पैसे charge करने आप लोगों को इस तरीके से provide करवाया जाए कि आप लोगों की knowledge increase हो ठीक है because in the end हम आप लोगों को ही contribute करेंगे ठीक है so इसी वज़ा से यह series को start कर गया है but guys यह जो series है यह instagram पे start होगी yes no telegram no youtube youtube पे जो मैं stocks डालता हूँ 5 वो तो मैं डालूँग but instagram पे हम यह stocks in advance start कर रहे है तो जो आपको 7-8 stocks में provide कर रहा हूँगा in the live market यह हम आपको instagram पे प्रोवाइड कराएंगे हमारी stories में हो तो guys please description पे नीचे instagram का link है आप जाके फॉलो कर सकते है first investment है first underscore investment आप जाके हमें जोइन कर सकते है ठीक है on a daily basis आप लोगों को stories प्रोवाइड आप लोगोंगी हमारी instagram पे जहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन से time frame पे आपको analysis करनी है btsd कौन से stocks हैं और क्या तरीका है okay guys तो हम लोग स्टार्ट करते हैं अगर आप लोगों कोई initiative पसंद आया हो तो please like करेगा हमारे इस video को and chat box पे में ज़रूर बताएगा क यह आप लोगों कैसा लगा तो यह first stock है that is granules india granules india को मैं buy करने के लिए recommend दे रहा हूँ और यह आप basically एक साल दो साल के लिए buy करना चाहते है तो भी कर सकते हैं almost इसने 80 rupees से अपनी rally start करे थी and 440 तक का भी यह high test करका है that is इसने 400 plus percent तक के return दी है कुछ time में yes guys अब यह थोड इस लेवल से एक breakout दिया breakout देने के बाद upside एक rally आई उसके बाद retest करा and उसके बाद upmove and एक फिर से retest कर रहा है ठेक है so कभी भी इस पे correction मतलब एक fall दिखता है you can go for a buy कम-कम quantities के साथ इस पे अपनी position को trade लेकर चल सकते है right now this particular stock is trading at 384.70 you can buy this particular stock above 350 and target should be I think around it's yeah target should be 355 to 358 okay and our stopper should be let me show you 346 okay but 350 को cross होने दीजेगा then आपको buy के ले जाना है our next stock is brigade brigade पे भी buy करने की ही आप लोगों को opportunity दी जा रही है जिस तरीके से let me show you on a weekly time frame first of all ठीक है because weekly time frame पे आप यह देखे यहाँ देख सकते हैं कि similar type of situation थी first time यह fall आया lifting की तरह एक recovery हुई and it gave a breakout breakout देने के बाद यहाँ पर retest कर रहा है and first time यहाँ से एक retest करके ऊपर जाएगा तो आप लोगों को already बता रहा है कि जब first time एक बर retest करके ऊपर जाता है तो chances are high कि यहाँ पर एक अची rally में देखने को मिल जाती है ठीक है so right now this particular stock is trading at 248 आप around इस level Q पर buy बना सकते हैं that is at this price ठीक है तो probably यह जो price निकल गया रहा है that is 249.5 249.5 Q आप लोग buy बना सकते हैं almost 5 to 6 points यह आप लोगों को अराम से देगा ठीक है our next stock is Aurobindo Pharma यह अला particular stock मैंने आप लोगों को Instagram पे भी upload करके बताया था ठीक है as you can check और मैंने हाँ पर buy भी initiate करा था आप देख सकते हैं जो alert मैंने लगा रखा था 925 Q पर breakout पे so इसने मुझे बहुत अच्छा profit दिया भी है and यहाँ पर आप देख सकते हैं एक upmove, एक retracement, एक upmove previous high को break करा उसी जगह इसने दुबारा retest करा है और दुबार upmove आ रही है जब इसने previous high को इधर break करा था तो एक नया high बना था तो yes इसको इसने break कर दिया अब chances आ रहे है कि एक upmove अच्छी दे सकता है तो अभी right now this particular stock is at 998 अगर इसका 1000 रुपीज का psychological level 1 cross होता है you can go for a buy for a target of 10 to 12 points okay our next stock is outcome outcome को भी buy करने के लिए ही opportunity दी जा रहे है जिस तरही के साब देख सकते हैं कि एक first of all एक्टवे इसने head and shoulder pattern का break out दिया तो उसके बाद री टेस्ट करा कल के दिन Friday के sorry Monday के trading session के अंदर and it gave a break out again थेक है बट आप इन चीजों को देखेंगे अगर इन candles को observe करेंगे तो यह particular psychology की क्या बत आ रही है ना तो यह नीचे रुकना चा रहा है नीचे से भी buying आ रही है and उपर से भी एक selling pressure आ रहा है आप अगर यह 3100 and okay 3100 and 15 or 16 को cross करता है you can go for a buy in this particular stock I think यह अच्छी मूमेंट यह stock दे सकता है okay so nifty bank nifty की बात करें nifty तो प्रॉबबली 14200 के आसपास trade कर रहा है okay but अगर इसको break करता है तो एक अच्छा selling pressure आ सकता है जो कि इसको अरांब से 500 points तक भी लेकर जा सकता है on a downfall okay तो इस चीज को observe करिए गर right now as you can see मैं थोड़ा सा आप और को को on a early time frame दिखाता हूं yes आप यहाँ देख सकते हैं that is the stock gave an up move यहाँ से retest मेला stock नीचे आया हार retest मेला stock नीचे आया it gave a breakout in a gap up opening gap up opening के साथ breakout दिया उसके बाद first time उपर exact इसी point पे retest second time उपर अपने previous high को break करा exact इसी point पे retest so guys यह level एक important level हो जाता है अगर इस level के नीचे candle closing देता है that is 14,230 14,230 के नीचे एक early candle close हो जाती है you can go for a short or I think the target should be around 14,160 जो कि एक gap है जिसको fill करना है ठीक है और उससे नीचे भी जा सकता है but stock को watch करके रखी का इस level से एक up move भी आ सकती है जो कि एक नए high बना सकता है because right now index is not weak index is making higher highs and higher lows ठीक है इस नीचे पने previous low को भी break नहीं कर रहा है and अपने highs को break रहा है so that means we have to go for a buy जब भी हमें dip में मिले बट अगर कल ये level एक harley candle के साथ closing देता है we can go for a sell as well ठीक है बैंग निफ्टी को check करते हैं बैंग निफ्टी क्या बता रहे है बैंग निफ्टी को check करके देखते हैं जी देखें इधर भी आप चेक कर सकते हैं कि इस level से एक bounce आया first of all let me show you from here एक up move आया इसी level पर consolidate करा उसके बाद एक fall and it gave a breakout ये भी gap up के साथ breakout दिया फिर इस range में बहुत time consolidate करा it gave a breakout again okay so यहां पर अभी क्या दिख रहा है this particular stock is trading at this range nifty तो अपने exact bottom की range में आ चुका है but bank nifty अभी नहीं आया so bank nifty में भी हमें short नहीं करना है जब एक early closing हमें 30,900 के नीचे मिलेगी तब हम लोग कह सकते हैं कि अब यहां से bank nifty वीक हो चुका है और हमें अच्छे levels देखने को मिल सकते हैं on a downside but अभी वी मैं कह रहा हूँ यहां पर ना buying करने की opportunity दी जारी है ना sell करने की on bank nifty nifty पर आप देख सकते हैं nifty को one hour watch करेगा on around 10-15 तक watch करेगा और देखेगा कि पहली candle कहा close कर रही है on a green candle में basis पर close कर रही है या फिर red candle पर नीचे breakdown दे रही है so guys do follow us on instagram as well अगर आप stocks in advance series को देखना चाहते हैं and वहां से फायदा उठाना चाहते हैं but आप फायदा तभी उठा सकते हैं जब आप लोग मुझे अपने chart analysis send करेंगी because अगर मैं आप लोगों को levels नहीं बताऊंगा and आप लोगों को फायदा भी मिलते रहेगा ठीक है guys so guys good night हम लोग मिलते हैं कल अपनी अगली वीडियो पर मैं शिवांच बसीन signing off